हमारे लिए आज की अंजील मकदस मकदस लुकारसोल की अंजील इसका चार बाप 38 से 44 आयाद तक पद्रस के हाँ शिफाद ही और वो इबादत खानी से उठकर शमाउन के घर में दाखिल हुआ और शमाउन की सास को बड़ी तब चड़ी हुई थी और उहोंने उसके लिए उससे अर्ज की तब उसने उसके पास खड़े होकर तब को जुड़का तो उतर गई और वो उसी दम उठकर उनकी खिदमत करने लगी और जिनके हाँ तरह तरह की बिमारियों के मरीज़ थे सब आफ़ताब के गुरूब के बाद उन्हें लाते थे और वो एक एक परखात रखकर उन्हें शिफा देता था और बतेरों में से बद्रूहें चला चला कर यूं कहते हुए निकल आती थी कि तु खुदा का बेटा है मगर वो उन्हें जड़कता और ये कहने ना देता था क्यूंके वो जानती थी कि ये अलमसी है जब वो दिन होता था तो वो निकल कर किसी वेरान जगा जाता था और हजूम उसे ढूंटा हुआ उसके पास आकर उसे रोकते थे कि हमारे पास से चले ना जाना मगर उसने उन से कहा कि मुझे जरूर है कि और शेहरों में भी खुदा की बादशाही की खुशखबरी दूँ क्यूंके मैं इसी लिए भीजा गया हूं और वो यहूदिया के अबादत खानों में वास करता रहा अंजीले मुकद्स के पड़े और सुने जाने पर खुदावन के बरकत हो खुदावन का शुकर हो बाप और बेटे और रुहल कुद्स के नाम से आमीन खुशपूर से एरिक सिल्वेस्टर आज की तिलावतों पर ध्यानों गयान के साथ आपकी खिद्मत में हाजर है अजीज मुमनीन आज की पहली तिलावत मुकद्स पालूस रसूल के करंतियों के नाम पहले खत के तीसरे बाब में से ली गई है मुकद्स पालूस रसूल कुरंतिस के इमानदारों को उनकी कमजोरी और तफिरका बाजी पर डांटता है जिन को नई और रोहानी जिन्दगी मिली है वो उन्हें समझाता है कि तुम्हारे दरम्यान जो बातें गलत है उनकी इसला कैसे हो सकती है वो उन्हें कहता है कि तुम्हारे दरम्यान खाद्मों के बारे में जगड़े और तफिरके पाए जाते हैं एक कहता है कि मैं पालूस का हूँ तो दूसरा कहता है कि मैं अपलूस का हूँ मुकदस पालूस रसूल उन्हें याद दिलाता है कि जिन खादमों पर तुम लड़ते जगड़ते हो वो सिर्फ खादम है खादम सिर्फ आला कार है जिन के जरीए खुदा ने काम किया मुकदस पालूस रसूल द्रख्त लगाने के काम के लिए और अपलूस पानी देने के काम के लिए मौदू थे मगर बढहाया खुदा ने खिदमत में काम्याबी सिर्फ खुदा की बरकत से हासल करनी चाहिए ना लगाने वाला कुछ चीज है ना पानी देने वाला मगर खुदा जो बढहाने वाला है अगर खुदा ना बढहाए तो रसूल भी काम्याब नहीं हो सकते अपने लिहाज से मुकदस पालूस रसूल और अपलूस दोनों कोई चीज नहीं बलके खुदा ही सब में सब कुछ है खुदाओं यसमसी के द्यानदार खादम अपनी खिद्मत में एक है हमें भी हमेशा खुदा की महरबानियों को देखना चाहिए और उसकी ज्यादा से ज्यादा शुक्र गुजारी करनी चाहिए खुदा के खादमीन को गमंडी नहीं होना चाहिए बलके अपनी खुबियों को इस्तमाल करके खुदा के शुकर गुजार होना चाहिए आज की दूसरी तिलावत मुकदस लुका के मताबिक इनजील के चौथे बाब में से ली गई है जहां पत्रस की सास की शिफा का मुजज़ा है खुदावन यसमसी ने ये थाबत कर दिया कि वो शाफी है और बीमारियों से शिफा देने वाला है हम देखते हैं कि पत्रस के घर में खुदावन यसमसी ने उसकी बिमार सास की तप को जिड़का और वो शफा पा गई जो लोग खुदावन यसमसी को अपने दिलों और अपने घरों में खुशी से कबूल करते हैं वो उससे बरकत पाते हैं क्यूंकि वो शफा साथ लेकर आता है हमें चाहिए कि जब हमारे अजीज रिश्टदार बीमार हों तो उनकी तेमारदारी करें और उनकी खातर इमान से दूआ मांगनी चाहिए शमाउन पत्रस की सास ने ना सिर्फ शिफा पाई बलके उसकी कमजोरी भी जाती रही और वो उठकर उनकी खिद्मत करने लगी हमें भी खिद्मत के लिए हर लमहा तैयार रहना चाहिए खुदाओं ये सुमसी ने और भी बहुत से बिमारों को शिफा दी क्यूंके उसके पास हर बिमारी का इलाज है मेरे अजीज़ो खुदाओं ये सुमसी ने बतेरों में से बद रूहें निकाली वो कहती थी के तू खुदा का बेटा है मगर वो उन्हें जिडकता और बोलने ना देता था क्यूंके वो जानती थी के ये मसी है खुदाओं ये सुमसी वेरान जगा में चला गया ताके तनहाई में खुदा के साथ वक्त गुजारे हमें भी अपनी जिन्दगी की मसरूफियात में से खुदा के लिए वक्त निकालना चाहिए खुदाओं ये सुमसी ने खुशखबरी को एक जगा मरकुज रखने की बजाए उसको बहुत सी जगहों पर फैलाना पसंद किया कफर नहूम के लोग चाहते थे के वो वहां रहे मगर उसने उन पर वाज़ि किया कि मुझे और शेहरों में भी खुदा की बादशाही की खुशखबरी सुनाना जरूर है क्योंके मैं इसी लिए भेजा गया हूँ हमें भी चाहिए के हम भी दूसरों तक खुदा की बादशाही की खुशखबरी लेकर जाएं मेरे अज़ीजों आएं आज खुदा से खास दुआ करें कि वो हमें ये फजल बख्षे ताके हम बीमारों का ख्याल रखें उनकी खिद्मत करें नीज खुदा की बादशाही के फरोग के लिए काम करें मसी खुदावन के वसीले से आमीन